Feature lekhan के दो उदाहरण लेकर मैं यहाँ आई हूँ क्योंकि बहुत से बच्चों ने इसकी रिक्वेस्ट की है। Feature lekhan क्या है, आलेख से और समाचार से यह किस तरह से डिफरेंट है, वो मैं ऑलरेडी आपको पहले पोस्ट किए हुए पाठों में बता चुकी हूँ। यह वीडियो उन लोगों के लिए, उन बच्चों के लिए पोस्ट की जा रही है जिन्हें अभी तक यह समझ में नहीं आया कि feature lekhan कैसे करें, अगर एक विषय दे दिया तो कैसे और कितना लिखें। Feature lekhan को अगर हम एक बार फिर से रिवाइज़ करें तो हमें याद है कि इसका उद्देश्य अवश्य होना चाहिए, इसकी भाषा सरल सहज होनी चाहिए, शुरू से लेके आखिर तक रोचक भाषा में लिखा होना चाहिए, मनोरंजक होना चाहिए, सूचना भी होनी चाहिए। अगर किसी अखबार में लिख रहे हैं तो चित्रों का प्रयोग और अगर संबंधित विषय से कोई आपको इंटरव्यू या अन्य लोगों के विचार भी मिलते हैं तो उनको भी आप जोड़ सकते हैं। अब यहाँ पर एग्ज़ाम के लिए लिखना है तो चित्रों को तो आप यूज़ नहीं करेंगे, लेकिन रोचकता होनी चाहिए और जब स्टार्टिंग कर रहे हैं तो आकर्षक होनी चाहिए और पाठकों में आखिर तक पढ़ने की उत्सुकता बनी रहनी चाहिए। जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछते हैं बच्चे वो वही है कि इसका क्या फॉर्मेट है। तो इसका कोई निश्चित फॉर्मेट नहीं होता, कोई ढांचा नहीं होता, लेकिन जब हमें अपने विचारों को लिखना है तो उनको ऑर्गेनाइज करना ही है, तो हम अपने दिमाग में भूमिका बना लेते हैं और उसके बाद विषय वस्तु किस तरह से लिखनी है, उसको एक्सपेंड कैसे करना है, उसको उन विचारों को हम ऑर्गेनाइज करते हैं छोटे-छोटे अनुच्छेदों में और निष्कर्ष अंत में हम दो तीन पंक्तियों में देते हैं। इस तरह से हम सोचकर फ़ीचर को लिखते हैं। दूसरा डाउट बच्चों ने यह पूछा कि क्या इसे एक पैराग्राफ में लिखना है? नहीं, फ़ीचर को आप छोटे-छोटे पैराग्राफ में लिख सकते हैं, लेकिन पूरा एक फ्लो होना चाहिए जो भी आप कंटेंट लिख रहे हैं। अब देखते हैं दो उदाहरण। आया कि स्वस्थ भारत स्वच्छ भारत पर आप एक फ़ीचर लिखिए, तो जो स्टार्टिंग है वह आकर्षक और सरल शब्दों में रोचक होनी चाहिए। यहाँ इसी बात का पालन किया गया। सुबह का अखबार खोलते ही मोदी जी की तस्वीर, उनकी स्वच्छ भारत का निर्माण करने की चाह, प्रसिद्ध लोगों द्वारा स्वच्छ भारत बनाने का आग्रह, सबके मन में स्वच्छता का सपना और एक स्वस्थ समाज जो तरक्की के पथ पर आगे बढ़े। अब पाठक पढ़ना चाहेगा आगे क्या लिखा है। फिर दूसरे पैराग्राफ में आप लिख सकते हैं, स्वच्छता हमारी मूल स्वच्छता हमारे मूलभूत कर्तव्यों में से एक है। हमारे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत के निर्माण के लिए स्वच्छता अभियान शुरू किया था। आज हर व्यक्ति को इसकी खबर है और स्वच्छ भारत के निर्माण से केवल भारत का विकास होगा यह सत्य नहीं है। हाँ, इससे भारत का विकास तो ज़रूर होगा। अब यहाँ पर बच्चे ने अपना मत, अपने विचार भी यहाँ डाले हैं।
विकास तो ज़रूर होगा, लेकिन उससे पहले नीचे स्तर पर हमारा विकास होगा। आज अस्वच्छता के कारण न जाने कितनी बीमारी, बीमारियाँ, ओके, कितनी बीमारियाँ भारत में फैल रही हैं, जैसे टाइफाइड, मलेरिया आदि। इन सब का मूल कारण हम इंसान हैं। कहने को तो हम स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत के नारे बहुत तेज़ लगाते हैं, लेकिन क्या हम कभी इसमें अपना योगदान देते हैं? अब यहाँ पाठकों के लिए प्रश्न भी छोड़ रहे हैं। हर व्यक्ति अपना घर तो साफ करता है, लेकिन वह कूड़ा बाहर सड़क पर फेंक देता है। इसके बाद सोचता है कि सफाई हो गई, लेकिन वास्तव में यह स्वच्छता नहीं है। केवल स्वयं को साफ रखना ही स्वच्छता नहीं है। स्वच्छ भारत के लिए हमें अपने घर, गली, शहर आदि सबको साफ रखना होगा। स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत देखने का सपना एक बड़ा सपना ज़रूर है, लेकिन नामुमकिन नहीं। अगर हमारा वातावरण, हमारा भारत स्वच्छ रहेगा तो हम बीमारियों से बचेंगे, मृत्यु दर कम होगा और हम भारत के निर्माण में अपना योगदान दे पाएंगे। इसलिए एक विकसित और स्वच्छ भारत के निर्माण के लिए पहले हमें बीमारियां फैलाने वाले, बीमारियां फैलाने वाले कीटाणुओं के घर को नष्ट करना होगा और इस तरह से स्वच्छ भारत बन सकेगा। यही हमारे देश की प्रगति का कारण भी बनेगा। तो इस तरह से आप एक फ़ीचर लिख सकते हैं। जो यह फ़ीचर है भीड़ भरी बस के अनुभव, यहाँ हम इस फ़ीचर को रिपोर्ट की तरह लिखेंगे। हमारे मेन जो तत्व हैं फ़ीचर के वो तो वही रहेंगे, लेकिन जो हमारी शैली है वो कुछ-कुछ हमारी रिपोर्ट करने वाली शैली की तरह हो जाएगी कि किस तरह से हमने स्टार्टिंग करनी है और किस तरह से आगे बढ़ाना है। यहाँ भी स्टार्टिंग हमें इस तरह से करनी है कि पढ़ने वाला उत्सुक हो जाए कि आगे क्या लिखा है, और थोड़ा छोटे अनुच्छेदों में हम बांट कर लिखें तो अच्छा है, जो कि यहाँ नहीं लिखा गया, बहुत बड़े-बड़े अनुच्छेद हैं। प्रायः देखा जाए तो बसों में भीड़ ही होती है, किंतु भीड़ इतनी होती है कि पैर रखने की जगह तक नहीं होती। उस भीड़ में प्रायः यह नहीं पता चलता कि कौन कंडक्टर है व कौन सवारी। भीड़ भरी बसों में कई चोरियां भी हो जाती हैं और किसी को पता भी नहीं चलता। अब जो यहाँ अनुच्छेद नया शुरू करना चाहिए, जो इस बच्चे ने नहीं किया, क्योंकि यहाँ से वह अपना अनुभव बताना शुरू कर रही है। मैं भी आज एक बस में बैठी जिसमें काफ़ी भीड़ थी।
युवक व बदतमीज़ लड़के तो इसी फिराक में रहते हैं कि उन्हें भीड़ भरी बस मिली नहीं कि उसमें चढ़ जाओ, गलत काम करो, कोई उस काम की ओर इशारा करे तो कह दो गलती से हो गया, पीछे से धक्का आया था और उसमें मेरी क्या गलती। अब यहाँ एक नया पैराग्राफ आप शुरू कर सकते हैं। दूसरे तीसरे अनुच्छेद। प्रायः बस वाले इतनी अधिक सवारियों को बैठा लेते हैं कि जितना उस जितने जितना कि उसमें जगह भी नहीं होती। कुछ लोग खड़े रहते हैं, कुछ लोग बस के ऊपर बैठते हैं, जिससे संतुलन बिगड़ता है वह फिर दुर्घटना होती है, कई लोगों की जान चली जाती है। मैं जिस बस में बैठी थी वह इतने आराम आराम से चल रही थी कि मुझे आधे घंटे का सफ़र तय करने में दो घंटे लगे, क्योंकि उसमें इतनी अधिक सवारियाँ ही बैठा ली थी कि भीड़ भरी बसों में कोई भी किसी का कभी सामान भी ले जाए तो पता नहीं चलता, बाद में पता चलता है जब तक काफ़ी देर हो चुकी होती है। ऐसी बसों में बीड़ी की बदबू, अब यहाँ से आप एक नया पैराग्राफ शुरू कर सकते हैं। ऐसी बसों में बीड़ी की बदबू से कई लोगों का स्वास्थ्य भी खराब हो सकता है और बीड़ी की चिंगारे से किसी को हानि भी पहुँच सकती है। भीड़ भरी बसों के शोर से दिमाग में हलचल पैदा हो जाती है, सिर में दर्द उत्पन्न हो जाता है। भीड़ भरी बसों का अनुभव काफ़ी ख़राब होता है। जो व्यक्ति एक बार भीड़ भरी बसों में बैठ जाए तो वह दोबारा किसी मजबूरी के बिना ऐसी बसों में बैठेगा नहीं। और सरकार ने इसके विरुद्ध, अब यहाँ से आप अगला अनुच्छेद शुरू कर सकते हैं। सरकार ने इसके विरुद्ध कई कदम उठाए हैं, किंतु बस में चालकों द्वारा इसका पालन नहीं किया जाता। इस समस्या को हल करने के लिए हमें सजग बनना होगा और जब हम ये सोच लें कि भीड़ भरी बसों में नहीं चढ़ेंगे तो समस्या स्वतः ही हल होनी शुरू हो जाएगी। तो इस तरह से आपने फ़ीचर के दो तरह के उदाहरण देखे, एक अपने अनुभव के आधार पर किस तरह से लिखा जाएगा और एक जो आपके पास तथ्य हैं और जो आसपास घटनाएँ हो रही हैं उनके आधार पर लिखा गया है।